नमस्कार दोस्तों मैं श्रीवंत राय आप देख रहे हैं मेरा चैनल संजीवन अन कंपनी इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जो विंडो के ग्लास होते हैं या पार्टिशन के ग्लास होते हैं इनके उपर हम फिल्म कैसे लगा सकते हैं अब कई जगह पर requirement होती है कहीं पर design की कोई फिल्म लगानी होती है कहीं पर solar control की फिल्म लगानी होती है कहीं blind करने की फिल्म लगानी होती है कहीं frosted की फिल्म लगानी होती है तो अलग-अलग purpose के लिए लोग जो है वो glass के उपर film लगवाते हैं और दूसरा benefit उसमें ये भी होता है कि अगर हम glass के उपर कोई process करके उसे film जैसा एक look देना चाहें तो वो काफी costly process होता है और film जो है वो काफी सस्ते में लग जाती है तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि glass के उपर film कैसे लगाते हैं इस वीडियो में मेरी एक window बनी हुई थी basement window और उसमें मैंने clear glass use किया था जैसे कि client की requirement थी बट client की requirement है वो बाद में change हो गई और उन्हें frosted glass की ज़रुरत थी तो window जो है वो तयार हो गई थी और सब कुछ जो है वो installation के लिए ready था तो इसलिए हम glass को replace नहीं कर सकते थे तो इस case में हमने clear glass के उपर frosted film लगा दी तो ये जो पूरा process है वो मैं आपको अच्छे से समझाऊंगा और ये वीडियो आप जब पूरी देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि glass के उपर हम film कैसे लगाते हैं तो वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को like ज़रूर करिएगा और चैनल को subscribe करिएगा तो चलिए शुरू करते हैं ग्लास पे फिल्म लगाने के लिए पहले हमें ग्लास को अच्छी तरह से साफ करना होगा तो अच्छी तरह से साफ करने के लिए हम सोप वाटर का यूज़ करेंगे यानि कि साबून के पानी का हम इस्तवाल करेंगे तो पहले उसे स्प्रे करके हम ग्लास को अच्छी तरह से क्लीन कर लेंगे छोटा सा हैंड मॉप हम रबड का जो है वो लेकर हम ग्लास पर जो भी छोटी डश्ट होगी उसे क्लीन कर लेंगे तो फिल्म लगाने में सबसे जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम अगर कुछ आती है तो यही होता है कि अगर कोई डरस जो है वो ग्लास के एपर झुट जाता है तो फिल्म का जो एप्atiqueशन है वो अच्छे से नहीं हो पाता है तो पहले हमें अच्छी तरह से ग्लास को साफ कर लेंगे तो आप पर भी आप फिल्म लगा रहे हैं तो वहाँ पर आपको यह ध्यान देना होगा कि वहाँ पर कोई डस्ट या ऐसा कोई काम नहीं चल रहा हो जिससे बार-बार ग्लास के उपर डस्ट आ जाती हो क्योंकि इस तरह से जो आपका फिल्म लगाने का जो प्रोसेस है वो अच्छी तरह से कंप्लीट नहीं हो पाएगा साबून के पानी को जब हम साफ कर लेते हैं तो उसके बाद में एक साफ कपड़ा लेकर हमें अच्छी तरह से ग्लास को साफ करना चाहिए जब ग्लास अच्छी तरह से क्लीन हो जाए तो आप फिल्म को ग्लास पर रखके देख लें फिल्म की जो साइज है वो ग्लास से थोड़ी बड़ी होनी चाहिए इसका ध्यान रखें और जो भी एक्स्ट्रा फिल्म है वो जब हम अच्छी तरह से अप्लिकेशन कंप्लीट ह कि जिए तो इसे कात सकते हैं हमने फिल्म को ग्लास पर रखके देख लिया कि उसकी साइज जो है वो थोड़ी सी लास से बड़ी है तो अब हमल्म को जो है वो का निकाल लेंगे उसका जो स्टीकर है उससे हम उसे बहार निकाल लेंगे जब हम फिल्म का प्रोटेक्टिव स्टिकर निकालते हैं तो हमें ध्यान देना चाहिए कि फिल्म के उपर डाइट्ट हमारा जो हाथ है वो न लगे और फिल्म के उपर कुई और साथी साथ ग्लास के उपर भी हमें सोफ वाटर जो है उसे स्प्रे कर देना है और एक बार फिर से हमें क्लीन कर लेना है और फिर सोफ वाटर स्प्रे करने के बाद हम फिल्म को ग्लास के उपर रख सकते हैं फिल्म को ग्लास पे रखने के बाद हम फिल्म के उपर फिरसे स्प्रेय कर लेंगे और जो पानी ग्लास के और फिल्म की बीच में और फ़सा हुआ है उसे भी हम अच्छी तरह से बाहर निकाल देंगे पानी को हम hand mob से चारो तरफ से हम side में करके उसे बाहर निकाल देंगे आप देख सकते हैं कि कैसे हम उस process को कर रहे हैं तो आपको ध्यान देना होगा या आप इसी तरह से थोड़े soft hand से आप पानी को एक तरफ पुश कीजिए जैसे हम चारो तरफ पानी को हमने पुश कर दिया है और फिर उसके बार में जो एक excess sheet है उसको roughly आप काट लीजिए चारो तरफ से अब आपने एक चीज नोटिस की होगी कि यह जो film है वो frosted है लेकिन इस वक्त वो clear दिख रही है वो इसलिए है क्योंकि फिल्म जो है वो पानी से भीगी हुई है जब यह सूख जाएगी तो इसका जो frosted ओर है वो वापस आ जाएगा और यह फिल्म जो है वो frosted बन जाएगी अब आप देख सकते हैं कि एक तरफ का जो पानी है वो काफी बाहर निकल चुका है तो उस साइट पर हम फिल्म को और थोड़ा perfect size में काट देंगे कि जो अंदर बचा हुआ पानी है वो अगर हम एक और बार मॉप करें उसे तो वो पूरी तरफ से बाहर आ जाए त्रीक उसी तरह से दूसरे साइट में भी जो पानी है वो बाहर आ चुका है काफी तो उसे भी हम थोड़ा छोटा काट देंगे कि जो बचा हुआ पानी है उसे हम बाहर पूल कर सके एक्सेस फिल्म कटने के बाद इस तरह से हम जो बचा हुआ पानी भी है उसे भी बाहर पूल कर देंगे तो इसे बीच में फिल्म और जो ग्लास है उसके बीच में पानी जरा भी नहीं होगा और फिल्म जो है वो अच्छी तरह से ग्लास पर चिपक जाएगी क्षरा सची तो का अधि शनयी थे शीशह में अंडम कर दके का बस्त पर दके जैस्ञ बंक कर दूब तो अब हमने जो एक्सेस फिल्म है उसे हम निकाल कर जितना भी एक्सेस पानी बचा हुआ है फिल्म और ग्लास के बीच में उसे बहा निकाल देंगे तो अब हमने जो एक्सेस फिल्म है उसे काट लिया है लेकिन फिल्म अभी भी प्रफेक्ट नहीं कटी है अभी भी जो थोड़ा हिस्सा फिल्म का है लास्ट हिस्सा लास्ट पार्ट वो बाकी है तो उससे काटने से पहले हम जितना भी पानी बचा हुआ है उसे बहार निकाल लेंगे और एक बार फिल्म को अच्छी तरह से साफ कपड़े से पोच लेंगे अगर थोड़ा भी डस्ट अगर रह गया है कॉर्न पर तो आप फिल्म को थोड़ा सा उपर उठाकर उस दस्ट को बहां निकाल सकते हैं और फिल्म को वापस उसकी जगर पर लगा सकते हैं लेकिन ये तब आप कर सकते हैं जब तक फिल्म जो है वो पाफिक साइज में नहीं कटी हुई है अब फिल्म को पाफिक साइज में काटने के लिए जो की फिल्म एप्लिकेशन का फाइनल पार्ट है आप कोई भी सीधी चीज का इस्तमाल कर सकते हैं हमने यहां पर एक सीधे सेक्षन का इस्तमाल किया है तो उसे हम सीधा रख कर जो फिल्म है उसको हम कॉर्णर से ब्लेट से काट लेंगे तो फिल्म जो है वो परफेक्ट साइज में कट जाएगी तो अब अगर आपने नोटिस किया होगा तो जैसे जैसे फिल्म सूख रही है तो उसका जो फ्रॉस्टेडनेस है वो वापस आ रहा है वो फिर से फ्रॉस्टेड हो रही है अब यह फाइनल कटिंग के बाद हमारा जो फिल्म एप्लिकेशन है वो कम्प्रीट होता है अब हम ग्लास पर जो हमारी फिल्म है वो अच्छी तरह से लग गई है अब आप देख सकते हैं कि जो ग्लास ट्रांस्परेंट था वो कितनी अच्छी तरह से फ्रॉस्टेड हो गया है उमीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और वीडियो के जरीए जो मैं बताना चाहता था कि आप फिल्म कैसे लगा सकते हैं ग्लास के उपर इसकी जानकारी भी आपको मिली होगी वीडियो से जोड़ी हुई अगर कोई भी आपकी questions हो या कोई आप मुझे details बताना चाहें तो आप comment में मुझे बता सकते हैं वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को like जरू करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा धन्या